ये है nothing ear one, जिसके बारे में मार्केट में बहुत सारी हाइप बनी हुई है, लेकिन हमें हाइप से कोई मतलब नहीं है, हमें तो एक्चुअल प्रोडक्ट से मतलब है कि वो क्या वैल्यू प्रोवाइड करता है। जिनको नहीं पता है कि ये nothing क्या है, तो nothing एक नई कंपनी है जिसके जो फाउंडर हैं वो carl pei हैं। carl pei जो है वो वन प्लस के फॉर्मल फाउंडर रह चुके हैं। उन्होंने एक नई कंपनी स्टार्ट करी है nothing, तो उसी कंपनी का ये फर्स्ट प्रोडक्ट है। इसका जो प्राइस है वो मार्केट में अभी छः से सात हज़ार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है ये हमें सच में कोई वैल्यू प्रोवाइड भी करता है या नहीं करता है। तो इस ईयरबड में ऐसा क्या है कि ये दूसरे ईयरबड से अलग है, तो वो है इसका डिज़ाइन, यूनिक डिज़ाइन, यानी इसका ट्रांसपेरेंट डिज़ाइन। आप देख सकते हैं यहाँ से ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है हर तरह से, और इसका जो केस है वो भी ट्रांसपेरेंट है पूरी तरह से। और जिस तरह से आपको एप्पल ईयरपॉड का केस में थोड़ा सा हैवीपन लगता है, थोड़ा भारी लगता है, उसी तरह से आपको इसमें भी वज़न देखने को मिल जाता है। अगर आप इसका सिर्फ इमेज देखते हैं तो आपको लगेगा कि ये बहुत ही लाइट वेट होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। और हाँ, हैंड में फील होता है यार कि सच में इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है वो अच्छी है, और इसका जो क्लिकिंग साउंड है जब बंद होता है तो वो भी काफ़ी सेटिस्फाइंग है, काफ़ी बढ़िया है। उतना अच्छा तो नहीं है जिस तरह से एप्पल एयरपॉड का है, लेकिन ये जो है वो सिमिलर उसी की तरह जो है वो ज़्यादा साउंड करता है। इसको आप यू एस बी के थ्रू भी चार्ज कर सकते हैं और वायरलेस चार्जिंग भी इसमें आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है। लेकिन जो ये ट्रांसपेरेंट कवर है ना, इसकी वजह से इसमें स्क्रैच वगैरह बहुत ज़्यादा दिखते हैं। अगर थोड़ा सा भी स्क्रैच आ गया तो आपको ईजीली शो कर जाता है, तो ये इसका एक ड्रॉबैक है। बाकी अगर मैं इसके ईयरबड की बात करूं कि ये इसमें काफ़ी सही से फिट हो जाते हैं, बहुत सही से, मैग्नेट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और ये गिरने वाले नहीं है बिल्कुल भी। अब बात करते हैं ये ईयरबड जो है अगर आप लॉन्ग टाइम तक यूज़ करते हैं तो आपके कानों में दर्द वगैरह तो नहीं होता है, कंफर्टेबल है या नहीं है। तो भाई ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, जैसे कि आपको एप्पल के ईयरबड देखने को मिलते हैं तो सिमिलर उसी की तरह बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप कितने भी टाइम तक यूज़ कर सकते हैं।
अगर मैं इसकी चार्जिंग की बात करूँ तो एक टाइम चार्ज करने पे अगर आप नॉइज़ कैंसिलेशन एक्टिव करते हैं तो आपको चार घंटे का बैटरी बैकअप देगा, और अगर आप नॉइज़ कैंसिलेशन को ऑफ रखते हैं तो आपको पाँच या साढ़े पाँच घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। अगर मैं केस की बात करूँ कि ये आपको कितने घंटे का चार्जिंग टाइम दे देता है, तो ट्वेंटी फोर आवर्स से आपको थर्टी फोर आवर्स तक का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है इस केस से वन टाइम चार्ज करने के बाद। चार्जिंग टाइम जो है वो आपको एक घंटे में कंप्लीट कर देता है। अगर आपका ज़ीरो बैटरी है और ज़ीरो से आप हंड्रेड करना चाहते हैं तो आपका एक घंटे में पूरा चार्ज हो जाएगा। अब बात करते हैं इसके टच कंट्रोल की। तो इसका टच कंट्रोल जो है वो उतना क्विक तो नहीं है, लेकिन काफ़ी अच्छा है, अच्छे से काम कर लेता है। और आप अगर डबल टैप करेंगे तो आपका म्यूज़िक प्ले या पॉज कर सकते हैं। ट्रिपल टैप करने पे आप म्यूज़िक को नेक्स्ट सॉन्ग प्ले कर सकते हैं। और अगर आप इसे प्रेस करके रखते हैं तो आप ट्रांसपेरेंसी मोड या फिर नॉइज़ कैंसिलेशन को ऑन कर पाएंगे। और हाँ, जो इसका स्पेशल फीचर है वो है इसका वॉल्यूम डाउन और वॉल्यूम अप। अगर आप इसे डाउन करते हैं, इस तरह से स्वाइप करते हैं तो वॉल्यूम डाउन हो जाएगा और अप करते हैं तो वॉल्यूम अप हो जाएगा। और ये काफ़ी क्विकली काम करता है और बहुत सारी ईयरबड में आपको ये ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है। तो अगर आप nothing ear one का ऐप डाउनलोड करते हैं तो उसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें कस्टमाइज़ करने के लिए देखने को मिल जाती हैं।
Nothing ear one app में आप काफ़ी सारी चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जैसे कि जैसे आप इसे ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पे राइट साइड है टच, तो यहाँ से आप टच कंट्रोल वगैरह कस्टमाइज़ वगैरह कर सकते हैं, लेफ़्ट ईयर का और राइट ईयर का। सेकंड ऑप्शन है आपका लेफ़्ट साइड here, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ट्रांसपेरेंसी मोड पे या फिर नॉइज़ कैंसिलेशन को ऑन कर पाएंगे या ऑफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे नॉइज़ कैंसिलेशन को लाइट भी कर सकते हैं। अगर नीचे आएंगे तो नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है आपको इक्वलाइज़र, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको साउंड प्रोफाइल देखने को मिल जाती है। बैलेंस में मोर ट्रबल, मोर बेस या फिर वॉइस पे रख सकते हैं। और अगर आप यहाँ पे थ्री डॉट्स पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेटेंसी मोड वगैरह और फाइंड my earbuds. अगर आप इस पर क्लिक करते हैं और साउंड को प्ले करते हैं
तो आप साउंड को सुन पा रहे होंगे।
उसके बाद आप लेफ़्ट साइड आपको यहाँ पे तीन लाइन दिख रही है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप डार्क थीम को ऑन या ऑफ कर सकते हैं।
अगर इसके नॉइज़ कैंसिलेशन के बारे में बात करें तो काफ़ी अच्छे से काम करता है। अगर आप इसे एप्पल ईयरबड्स के साथ कंपेयर करेंगे तो वो कंपेयर करने के लायक तो नहीं है यार, क्योंकि उसका प्राइस तीन गुना ज़्यादा है इससे, तो उसका नॉइज़ कैंसिलेशन ज़्यादा अच्छा है कंपैरिजन टू this. अगर एप्पल से कंपेयर करें तो फिफ्टी परसेंट से थोड़ा सा यानी सेवेंटी परसेंट के तकरीबन आपको देखने को मिल जाएगा अगर एप्पल के कंपैरिजन में देखा जाए तो। अगर एप्पल का हंड्रेड है तो इसका सेवेंटी परसेंट नॉइज़ कैंसिलेशन जो है वो अच्छे से काम करता है। ट्रांसपेरेंसी मोड भी काफ़ी अच्छे से काम करता है। अगर आप ट्रांसपेरेंसी मोड को ऑन कर देते तो बाहर की जो आवाज़ है वो आपको क्लियर सुनाई देती है। और अगर इसकी माइक की बात करें तो कॉलिंग वगैरह में इसकी काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाती है। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप नॉइज़ कैंसलेशन को ऑन भी कर लेते हैं तो भी अगर आप किसी से बात कर रहे हैं तो जो साउंड क्वालिटी है ना उसमें कोई भी डिक्रीज़ देखने को नहीं मिलता है, सेम उसी तरह साउंड क्वालिटी बनी रहती है। तो ऑडियो क्वालिटी चेक करते हैं।
और अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं वो nothing ईयरफोन के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है, तो आप आइडिया लगा सकते हैं इसके ऑडियो क्वालिटी के बारे में।
अब बात करते हैं इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। तो भाई बहुत सारे लोग हैं जो इसे सीधा एप्पल ईयरबड से कंपेयर करते हैं। तो भाई एप्पल ईयरबड एप्पल ईयरबड है, क्योंकि उसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा है और ये आपको तीन गुना ज़्यादा प्राइस पे मिलता है ईयरबड। तो उसके कंपैरिजन में तो भाई उतना साउंड अच्छा तो इसका है नहीं। लेकिन जो नौ दस हज़ार में गैलेक्सी ईयरबड आते हैं, अगर उसके साथ भी इसका साउंड कंपैरिजन करेंगे तो वो भी जस्टिफाई नहीं है, क्योंकि उसका प्राइस भी ज़्यादा है और लेकिन उनका साउंड भी काफ़ी अच्छा है। साउंड क्वालिटी के बारे में अगर आप कंपेयर करना चाहते हैं तो आप वन प्लस के बड से कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि वो भी पाँच हज़ार के अंदर देखने को मिलते हैं और ये छः हज़ार। वन प्लस के जो ईयरबड है उसका बेस जो है वो इसके कंपैरिजन में कम है, इसका बेस ज़्यादा है। लेकिन अगर ऑल ओवर साउंड की क्वालिटी की बात करें तो वन प्लस के ईयरबड जो है उसका साउंड ज़्यादा अच्छा है, बेस इसका अच्छा है और डिज़ाइन इसका अच्छा है। लेकिन मुझे ऑल ओवर एक प्रोडक्ट जो है वो बैलेंस में होना चाहिए, जैसे कि डिज़ाइन वगैरह, साउंड क्वालिटी वगैरह। और अगर आपको बेस पसंद है तो भाई इसका बेस काफ़ी बढ़िया है और इसमें आपको ग्यारह पॉइंट छह एम एम का ड्राइवर देखने को मिलता है। तो nothing ने जो है एक स्वीडिश कंपनी है टीनेज इंजीनियरिंग, उसके साथ जो है वो पार्टनरशिप करी है, तो उन्होंने ही इसको डिज़ाइन करा है और इसको ट्यून करा है। तो अगर मैं अपनी बात करूं कि मुझे ये प्रोडक्ट कैसा लगा, तो मुझे ये प्रोडक्ट काफ़ी बढ़िया लगा। मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि मैंने अपने पैसे कहीं वेस्ट कर दिए या ये ओवर प्राइस्ड है। तो ये अपने प्राइस रेंज के अंदर बिल्कुल मुझे अच्छा प्रोडक्ट लगा है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना।